ख़ड़ी ओणा फीरु नारी ओणा तुलो सारी दुनिया पार इजुमल इधर है यार सुनना इधर बाहर जाते यार और सुन तेने डाट से काल की चावी लेना मत भूलना अरे क्रीश सुन तो अरे बेल्डिंग में 59 का प्रोग्राम है एटलिस फ्लाइगाउ सिंगर के जना गना मना तो काली अरे पका मत यार जना गना मना तो हम मुई देखने के पहले भी गाले गयार तो दो मिट में उतर मैं भी उतरा हो के चल बाई अरे क्रीश सुन तो ओ गॉड यह नाटक तुम लोग के लिए है तुम जैसे नौ जवान के लिए है प्लीज बैठ जाओ पार्टी तो बाद में भी होती रहेगी बैठ ये आज 15 अगस्ट यानी अपना स्वातंत्र दिवस जिस दिन हमें अंग्रेजों की गुलामी से आजादी मिली आज हमारी भारत मा आजाद है भारत जिसे विश्व का मंदिर माना जाता है ऐसी पवित्र भारत दूमी की मिट्टी से मैं पैदा हुआ हूँ इस बात का मुझे गर्व है मुझे अभिमान है कि मैं इस पवित्र भारत गूमी का संतान हूँ आज हम सब अपने घरों में बड़ी खुशी से रह रहे हैं इस भारत मा की गोद में बैठ कर फुली हवा में चेन की सासे ले रहे हैं पर अफसोस आज कल के नौ जवान यंग्ष्टर्स को सहीर दिशा नव मिलने के कारण अपनी जवानी के जोश में फिल्मी स्टार्स की नकली इमेज में अंधे होकर उन्हें ही अपना आदर्श मान लेते हैं और बस एक ही सोच मना लेते हैं कि जिन्देगी मतलब शॉटकट, नेम, फेम, मानी, आश और याशी, विकॉज विया फ्री, राइट? ऐ मेरे प्यारे नौजवानों, मैं तुम सबसे प्रश्ण करना जाहूंगा कि तुम मैंसे कितनों को हमारी इस आजादी की खीमत है तुम मैंसे कितनों को हमारे भारत देश के प्रती फ्रेम है? अगर नहीं, तो आज का दिन 15 अगश्ट हमें पोकार रहा है जिस देश के पीछे मादमा गांदी, सर्दार वल्लबबर पटेल, जैसे महान पुर्शों ने, वीर शिवाजी, महाराना प्रतप, जैसे महान करांतिकारियों ने अपना पूरा जीवन पुर्बान कर दिया और आज भी, आज भी इस आजाद भारत देश की रक्षा के लिए इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एरफोर्श में अपने नौजवान खड़े हैं, अपनी जान की बाजी लगा हुआ हैं और शहीद हो रहा हैं ए मेरे दोस्तों, हम उन देश भक्तों से, उन रियल हिरोस से कितनी प्रेरित होते हैं, उनके जीवन से हम प्रेना लेने की कभी कोशिश करते हैं, अगर नहीं, तो आज का दिन हमें कहरा है कि ए मेरे वतन के लोगों, जरा आखों में भरलो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा यार करो कुरबानी, my dear friends, ये कोई रामा नहीं है, ये श्रद्गान जली है, उनकी शहीदों को, हमारे दिल की भावना है, और एक मेसेज है, आप सब के लिए तो प्रस्तुत है, ए मेरे नौजवान, पर एक मिलिट, मैं आप सब को खाली इतना बता दू, कि इस कहाने की शुरुवात, सर्दार पर्टेन स्कूल के रियूनियन पाटी से होती है, माई तुर्ट, किसे मोडे हो गए हो, जाहा हो आप सब करें हो, जाह करो यार, अजकल ऑफिस से इसना लेटाता हो, बोक लोड़ इसना है, कि बॉक्टी नहीं मिलता, अरे इसे छोड़ो यार, ये तो बहुत बढ़ा आपी बन गया है, कुम बढ़ी की हो, इन बनी कुम गई हो, क्या कर रही हो आजकले, बस रही, एक मैंने पहले फार्ट में जाने का फोर्ट सम्ने के हो, और आप करवाने साथ ही करवाने के लिए हाँ, जो कर दिए बढ़े ह आप कर दो सम्ने कॉलेज का मार दोगे है न, और रहता है, अला रहा है उसके अर्वी ज़ली है न, अरे हा, थोड़े ही दिन पहले में उसके भाई से मिला जा, सुना है अपना नाला एक दोस्त, बढ़ा ही शुजर गया है, ऐसे है का अर्वी ज़ली हा रहा, पार्टी में अरे देखो हो आ गया, शाव गान, हमाने बड़े, आर्वी ओफिशर, पार्वी ज़ली है, या या तू पार्टी में भी आर्वी ज़ली है, अरे मैं बस कुछ बिंडो पहले ही राधेश्चांग से फ्लाइट में आ रहा हूँ, और वाइरपोर्ट पे ही मुझे पता चला, कि आज हमारी रियूइन पार्टी है, तुम से मिलने का बड़ा अमन कर रहा था, इसने सीधा यहा चला आया, बाई दवे, कैसे हो तुम तब, बड़े सानों बाद मिल रहे हो, वो सब जाना दे यार, पैल एक सलशी हो जाए, ओट से ओट, हम सब तो ठीक है, यार, पर दून सुरा सो पहचानी है, जो लड़े जिन के हे, पुर्चा, पुर्चा कट पड़े, कभू न चाड़े के, जो उंता उप्रेम से लग्चा चाओ, सिर्दर तली गली मुर्याओ, मेरा इक बड़ा भाई, चाचा का लड़का, आर्मी में था, एक दिन चुष्टियों में, मैं उ इस पर बहुत बढ़ गई, फिरी छे महीने बाद, उसके शहीद होने की ख़बर आई, मुझे बड़ा दुख हुआ, पर उसकी शाहदत ने मुझे एक ऐसा एसा एसास दिलाया, कि जान कोने के बाद भी, वो एक ऐसी त्रिमती चीज़ पाया, जो कोई की साधार ने करते, अ अगर कोई उसका नाम लेता है, तो उसके मादा पिता, बड़े गर्वक के साथ कहते हैं, कि हाँ, ऐसा बाद उर्था हमारा बेटा, बस यहीं सोचकर मैंने भी फॉल्ट जुएंट करने है, जान, तुम्हारी बाते सुने का तो बड़ा हमांट कर रहा है, और भी कुछ बता अपनी हार्मी लाइक के बारे में, कि तुम लोग के तरहां पहाड़ों और जंदरों में घुजारा करने के हो, और अपने सुन्दी के वक्त इस रहा का जीवल पेकारने के हो, तो सुनो, एक साल पहले की बात है, मेरी डूदी राजे सां मॉडर पे भी जहिन सर्, जहिन बॉइस, अभी अभी हैड़ बॉडर से मैसेज आया है, कि हमें इस पुछ पर एक और महीना रुखना है, और खाने पीने का सामाना आते शाय देर भी लग जाया है, इसलिए, खाने का हर एक डाना और पानी की हर एक मूंतों में संभालते रखना है, इस दै अभी अभी प्रेक्मेंट भी क्या कुछ समझे भाई, जड़ा हमें भी कॉल्कर बिनाओ, अरे हाँ हाँ, जरूर, क्यो नहीं अरे भायो, बीटा हुआ है जरूर, क्यों नहीं, बस मैं उसका चहरा देख लूँ, जरूर, क्यों वोटे हो दोस्त, बारतमा की कुछी रुपा होगी न, जल्दी जल्दी आ जाएगा जरूर, क्यों मुझे भी आ रहे हैं दूस्तों, खास करके मा के हाथ के फराथे, आलू की सब्जी, जाजर का अलुआ, अरे बस कर यार, पेरी मा के सिर्कों के पाली आ जाएगा मैं तो अपती बहर की शाधी तक में नहीं गया था, हमारे लिए यह सारी बाते अपने कर्तों बेसों बरकर खोड़ी ना है अरे मिया, उस खुदा का शुकर करो की हम यार, एकिस्तान में है, सियाचन बॉर्डर पेशनी, पता है वा तंपरेचर की इतना होता है, माइनस 50 डिग्री, और वो भी दिन में जरा सोचिए, वहाँ अपने फौजी भाईयों कैसे रहते होगे, किन-किन तक्रीवों के साथ अपनी मात्रू रूमी यानि की भारत का भी रक्षा करते होगे और अगर नसीब ने साथ ना दियाया, तो बिना देड़े, लाइंग स्लाइड में ही जहीद हो जाते हैं, क्या हम यहाँ लिकिस्ता में कुछ की स्पच नहीं इन सब्की बात सही है सब्की, हम फोजियों पर 132 करोर भारतियों की जिम्मेदारी है, और यही हमारा सर्वत्रतम करतव्या है, हमें यह सब बाते सुचकर तुम्जोर नहीं बढ़ना चाहिए सर्वरोशी की तवन्दा अब हमारे दिल में है, देखना है सौर कितना पाजुए का दिल में है अले वज़िए सुचकर प्रियस हो गये सर्वकिया थुड़ा बल्ले-बल्ले हो गए हो जाए अले गाना कहां से मज़ाए जाहा अरे रूप यार अभी तगा थो मेरी तवार मैरे निगाहे घरती है जर्वा तेरा चर्वा चर्वा जर्वा तेरा चर्वा तवा मैरी तवार जिस्म तेरो तोने का हीरे मोती लाल जड़े है तेरे गर पे हम सब तेरे पहरे दार करें हम है को का हम है तेरे हम है का क्या हम है क्या है तेरा जल्बा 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 जल्ब सु मेका दोस्तो ऐसी होती है फोर्जीयों की जिन्दधी खालाँ चाहे कोई भी हो हम फोर्जीयों के दिन में ना कोई दर्ध है ना कोई फर्याद अगर कुछ है तो वह सिर्फ फोर्जिफ बिरंगे से बहुत बत है प्रति रिस्पेक्ट बहुत बटेगी, क्या तुम हमें अपने पहुती भाईयों से मिला सकते हो? हाँ हाँ क्यों नहीं, एक हफ़े बाद हम सब वापिस जा रहे हैं, तब तुम लोग चाहो तो स्टेशन पर आकर उने मिल सकते हो? हाँ जरूर, हमें बहुत खुशी होगी होने में, तो ठीक है, चलो मिलते हैं वे यजरूर, हेन में और हुपिस, आ कि ने के место हैं मैं मता मिल्ταु, हुझ यह कौन्सेम में में ने मेरा भाई है स्टेश आतवाः जरूर, क्य क्ति खुशी और हमें सुनदेश जरूर अने के सारूर, मैंने बहुत थे आए विराद रिचाय, यही है मेर बोड़ी बाईयों, जिंस आप पुलना चाहते हैं। लो, यह से हो समक्तवे ही? बस आप यह से कारें बतुषणे काुटा, शांति के जीरें। अब आपो जो पने सवाल पाचो, इन लोकों से भूछ सकते हो। मैं तुम्हारे माता पिला से कुछना है साथ हुआ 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 हाँ बेटा फूचो कुसका चाते हो पूचो आपको कैसा लगता है अब आपका देटा और आपका भाई आपसे छे-छे मन्यों तक बहुत को अपनी हर्देरी पालेकी दूता है पहले तो मैं बहुत ही डर लगत और उसकी सेवा और भावना की बाते चुनकर मैंने भी अपने दिल पर पद्जर रख दिया और मैंने उसे आर्मी में जहने की परिशों देगी और रही बात मोर की अगर वह भारत माता की रक्षा करते हुए शेई पि तो इससे ज़ deze जागर की बात मारे परिवार के लिए सब्सक्राइब करने की पर्मिशाइब क्या बॉर्डर पर लगते वक्त आपको दुश्मत ली गोली लगने का डर नहीं लगता और योग ना कि इसमें कुंछी बड़ी बात है इसलिए तो आपने आर्मी जाइट की थी और बारत्बा की रक्षा किनिया में अधी सेक्रों गोल है तो अरे इसमें कौन जी बड़ी बात है अपने भारत मता के लिए तो अपनी जन हस्ते हस्ते दे सकते हैं और पता है हमारे जिन्दगी में एक और लक्ष्य है काश हमारी जिन्दगी में सरहत की शामा है काश हमारी जिन्दगी इस वतल को कामा है ना खौफ है मौत का ना मार्जू है जन्नत की बस बस जब कभी जिक्र हो शहीदों का काश इसमें हमारा भी नाम है काश करें दर्म या जात्वाद में विश्वास रखते हों वैसे तो हम सभी दर्मों का अधर और पालन करते हैं पर हमारे लिए सबसे बड़ा धर्म कि हमारी मात्रूपुल यानि की भारत मां की रक्षा करना ही और वो कहते हैं ना कि ना हिंदूों से ना मुसल्मानों से इस देश को अगर कोई खत्रा है तो वह सिर्फ और सिफ गबदारों और नहीमानों से आज आप लोगों ने हमें एसास दिला दिया कि ये श्यास बड़ा और कुछ भी नहीं है आप लोग हमारे लिए उतना कुछ करते हो तो बद्रे में आप हम दिवाओं से क्या चाहते हो आपके सवाज का जवाब बात ही हो के चलो भाईयो देटी गंटी बच चुकी है बॉडर पर जाने का समय आ गया है यस सर्ट वो मेज़र प्रताफ और उनके साथी अपने परिवार को छोड भारत हमा की रक्षा के लिए बॉडर पर निकल पड़े वो पटान कोट की ओर जाई रहे थे कि उन्हें हेड़कोर्टेस से कॉल आया कि हुपड़ा के एक फॉरेश्ट में आर्मी आतंक वादियों का एक क्याम लोकेट हुआ है तो मेजरम्रेताप और उसकी टीम को उस आतंक वादियों का क्याम जोकेट कर उन्हें नाश करने का उन्हें डिस्ट्रॉइ करने काеся मिशं दिया गया और उन्होंने जैसे ही ट्रें से उत्रे वो एकनद मिशं के निकल पड़े और उन्होंने आतंक वादियों के क्याम को गेर लिया और फाइरिंग शुरू हुई ओई, खाई कितर देखो चलो तहीं सीवार चलके तुनी देखो, चाओ क्योंग बाइर पता, याल बाइर बाइर। फई है बनाू परो ब coast साओ खशने थो आल के में नौतिकल हुआ। अब तक धी रज मांगा था रहु अब धी रज मत देना सहते जाए, सहते जाए इसा बन भी मत देना उठकर करने है कुछ काम रखुपधिरा ग्रा जाया अब धे करने है कुछ काम तुम करना के सागर, तुम पालन करता, तुम पालन करता, पर जो जुल्म हे करता, कहां तुम सी दलता, आयल है भूला इनसा, तुम पालन करता, आयार को जुम पालन करना करता, ए VP आयल के सागर, तुम पालन करता, अभी दलता! रच्छोस्त if कि ऑड़ है धुड़ कि अबता है! मुरा चवाइब! याईब! कि दुनिया से अब जा रहा है, कितने गोरों से सर्गों उठा अन्य है माग हर उस पाता के जो ऐसा बेला पाव जाए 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 मंदल, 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 म लिज असके वर्द केंगा। का संतुम को बतन वालो कभी मा जूस लगतनो ना मना ना जश्न आजानी ना मेरे बास ते रोना मिला है मत से भी हम मिलाने से नहीं डरते देश मेरे देश मेरे मरी जान है तो देश नहीं तेरे देश मेरे यान है तो देज डेज मेरे मेरी श्चान है तू तेस्मेरे, तेस्मेरे, मेरी शाले तो, तेस्मेरे प्रताब, मैंने अक्पर से एक सवाल पुछा था, कि आप हम देश के विवाव से क्या चाते हूं, पर अफ्सोस बहुत चला गया नहीं दोस्त, ऐसा नहीं है, अक्पर हम सब फोजियों के दिन में बस चुका है, और उसकी सोच हम सब में उतर चुकी है ट्रेन पे जाते वक्प, अक्पर ने मुझे एक चिट्री दिती, आपके नाम पे, शायद इसमें आपका जवाब लिखा हो जय बहिया, क्या आप हम सब को इस चिट्री में क्या लिखा है वापढ़कर सुनाएंगे, जरूर मेरे प्यारे दोस्त, सौरी मैं तुमसे बात न कर सका, इसलिए प्रेन में ही बैट कर तुम्हारे सवाल का जवाब लिख रहा हूँ, क्यूंकि पता नहीं वापस तब मुलाकात होगी दोस्त, तुम्हारे सवाल का जवाब देने से पहले, मैं कुछ मेरी दिल की बाते बयान करना चाहूँगा दोस्तों, हम पौजी के लिए हर कोई यंग्स्टर जो इस मिट्टी से पैदा हुआ है, वो हमारे बाइट के साथ है मोहबत है हम, मोहबत है तुम सबसे, पता है बॉडर पर खड़े रहते हुए भी हम आपके बारे में सोचते हैं और इसलिए जब कोई आकर हमसे हाथ मिलाकर सेल्यूट करता है ना, तब बड़ी खुशी होती है दोस्तों, खुद किस्मत हो तुम सब कि तुम अपने घर में अपने परवार के साथ सुखी हो और हम फौजी बले अपने घर परवार से दूर है पर तुम से ज़्यादा खुश किस्मत है क्योंकि हम भारतिया सेना के फौजी जवानों में अगर जीते हैं तो देश के लिए और शहीद होते हैं तो भी अपने भारत मा के लिए दोस्तों भारत देश के लिए शहीद होने का हमें गर्व है गम नहीं पर दिल तब दुपता है जब हम देखते हैं कि आज घर पर बेखे मेरे भाईयों के दिल में हम फौजी के लिए को गाईय नहीं शहीद होने के म्यूज भी पढ़ते हैं अफसर्श करते हैं और भून जाते हैं जिस देश के लिए हम अपनी जान खुर्बान करने के तयारी रखते हैं तो भारत देश के लिए घर पर बैठा मेरा भाई कितनी चिंता करता है देश के लिए कितना काम आता है देश से कितना प्यार करता है है को जवाब तकलीफ होती है जब जवाब में ऐसी खामोशे मिलती हैं हम फौजी चाहे बॉडर पे हो चाहे कोई ओपरेशन पर हो या नाच्रल डिजास्टर में हो हम फौजी न कोई धर्म देखते हैं और न कोई जाट बस कंदे से कंदा मिला कर एग होकर निकल पड़ते हैं किसके लिए तुम्हारे लिए हम फौजीओं की ताकत है हमारी एक्ता हमारा देश प्रेंग हमारी मानवता जिसे इस इंप्रॉसिबल को भी प्रॉसिबल बना दीते हैं घर पर बेटे मेरे दोस्तों मैं पूछता हूँ तुमने अपने पत्वार समाज की एक्ता बढ़ने के लिए क्या किया तुमने देश के विकास के लिए क्या किया तुमने मानवता धर्म का कितना पालन गिए मेरे दोस्त ऐसा दिल का क्या फाइदा जो गैरों को प्यार ना दे सके और ऐसी जुवानी का क्या फाइदा जो देश के काम ना आ सके फिर भी एए मेरे नौजवान दोस्त इस इमें तुमसे मुबत है क्योंकि हम एक ही मा के संतान है भारत मा के संतान बस इतना ही कहना था अब तुम्हारा सवाय का जवाब तुम्हें पूछा कि हम पौजी अपने देश की युवानों से क्या चाते हैं तो सुनो गर पर अपने परवार के साथ बेठे ए मेरे नौजवान दोस्त सुनो हम नहीं कहते कि तुम अपने परवार को छोड़ आदमी जोइन करो हम नहीं कहते कि तुम गुर्के पैसे रहकर बॉर्डर पे खड़े रहो हम नहीं कहते कि इस तिरंगे के लिए अपनी जान दे दो पर मेरे नौजवान दोस्तों, क्या आप हमारे लिए इतना नहीं कर सकते कि अपने देश का, अपने तिगंगे का सन्मान करे, उसे सलामे दे, स्कूल, कॉलेज में जनगन मना को भाव से गाए, इससे देश भक्ती बढ़ेगी, अपनी ससाइटी में उसे प्रोग्राम करे, जिससे बच्छों में देश भक्ती बढ़े, अपने महापुर्शों, क्रांतिकारियों, शहीदों की बुक्स पढ़े, जिस देश ने तुमें टैलेंडेर बनाया, उस देश को फोरें जाकर मत बेचो, अपने टैलेंड का फाइदा अपने गरीब देश वासियों को दो, देश का विकास होगा, पर सबसे अहम बात, एक्ता और मानवता से भी हमारा देश मजभुट बनेगा, और इसकी शुरुवात अपनी ही सोसाइटी से गरो, पेररिस्ट सिर्फ बॉर्डर पे नहीं है, हर सोसाइटी, हर धर में है, जिस कोई धर्मों का सन्मान करो, प्रोब्लम चाहे कोई भी हो, प्रेम और बातचीत से सौल करो, मानवता धर्म का फालन करो, नफरत खतम होगी, प्रेम बढ़ेगा, भारत देश मजभुट बनेगा, एन येस, एट लास्ट, जब भी कभी मेरे जैसे फौजी को मिलो, सिर्फ उस उस से हाथ मिला कर जैहिं बोलना, और बस कहना, वी आर प्राउड ओफ यू, बस दोस्त बहुत लिख चुगा, अब नीन आ रही है, सोने जा रहा हूं, मेरा यहां सुजाव, अपने दोस्तों से शेर करना, और हो सके, तो इसका फालन करना, तो इस वाजी गॉडर पर भी च कमांडर अकबर, दोस्तों, कमांडर अकबर ने तो, अपने देश के लिए, हमारे लिए, जान दे दी, और शहीद हो गए, लेकिन अगर, हम यक्ष्टत, कमांडर अकबर को, की बाते ले ले, तो कोई नहीं पूछेगा, कि अच्छे दिन कब आएंगे, इस, हम सब मिलकर, अ दे बात्राम, गन्दे बात्राम, गन्दे बात्राम,